Sponsored by super thirty five coaching संस्थान, नर्सिंग में फर्स्ट रैंक देने वाला रीवा का एकमात्र संस्थान। पता सिरमौर चौराहा, Rama Govind palace, third floor, Rewa.
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। हाजिर हुए DOPAHAR TAK की दो बड़ी खबरों को लेकर बात कर लेते हैं। पहली खबर की, जहां शादी के बाद अपनी पत्नी और परिवार को लेकर घर लौट रहे दूल्हे पर नशेड़ियों ने हमला कर दिया, जिससे उसकी मौके पर ही मौत हो गई है। हैरानी की बात तो यह है कि जिसकी एक दिन पहले ही शादी हुई थी, उसे ही नशेड़ियों ने छोटी सी बात को लेकर जान से मार दिया। इस वारदात को अंजाम देकर नशेड़ी भाग गए। पुलिस फरार आरोपियों को ढूंढने में जुट गई है। Madhya Pradesh के इंदौर शहर में कनाडिया थाना क्षेत्र के समीप स्थित बाईपास पर कुछ नशेड़ियों द्वारा कार सवार एक युवक को छोटी सी बात पर चाकू मार दिया। बताया जा रहा है कि महू में ट्रांसपोर्ट का कारोबार करने वाले दीपक पिता लक्ष्मी नारायण सोधिया और उसका भाई राजकुमार महू जा रहे थे। उनकी गाड़ी में दीपक की पत्नी पूजा और परिवार के कुछ लोग मौजूद थे। तभी कुछ नशेड़ियों द्वारा दीपक की कार को गलत ढंग से ओवरटेक करा किया गया। इसका विरोध करने पर विवाद बढ़ गया और कुछ दूर पर जाकर नशेड़ियों ने दीपक की कार को रोका और उसे चाकू मारकर फरार हो गया। दीपक की शनिवार को ही भोपाल में शादी हुई थी। वह पत्नी और परिवार को लेकर लौट रहा था। दीपक की इलाज के दौरान रविवार देर रात मौत हो गई है। बताया जा रहा है कि जिन लोगों ने चाकू मारा है वे सभी नशे में धुत थे। इस विवाद में परिवार के दो अन्य सदस्य भी घायल हो गए हैं। परिवार की महिला ने बताया कि पति राजकुमार, देवर दीपक और ससुर की भी कार में सवार थे। नशे में धुत करीब दस युवक अन्य कार में थे। उन्होंने एकदम गाड़ी मोड़ ली और गलत ढंग से गाड़ी को ओवरटेक करने लगे, जिसका विरोध करने पर युवकों ने हमला कर दिया। बात कर लेते हैं DOPAHAR TAK की दूसरी बड़ी खबर की, जहां इंदौर के एरोड्रम में एक नाबालिग स्टूडेंट के साथ धर्म बदलकर दोस्ती करने का मामला सामने आया है। नाबालिग की शिकायत पर पुलिस ने आरोपी को हिरासत में ले लिया है। उसकी बुलेट भी पुलिस ने जब्त कर ली है। आरोपी ने खुद को सोशल मीडिया पर आर्मी का जवान बताकर दोस्ती की थी। एरोड्रम पुलिस के मुताबिक सत्रह साल की नाबालिग लड़की की शिकायत पर पुलिस ने आहत खान निवासी महू के खिलाफ पॉक्सो एक्ट सहित अन्य धाराओं में केस दर्ज किया है। पुलिस के मुताबिक एक साल पहले आरोपी आहत खान ने नाबालिग को अपना नाम विजय बताकर दोस्ती की थी। उसने सोशल मीडिया पर भी विजय नाम से ही पहचान बताई है। सोशल मीडिया पर वह खुद को आर्मी का जवान बताता है। युवती से पहचान होने के बाद आहत खान ने नाबालिग को बीटीएस आर्मी का जवान होने की बात कही। खुद को आर्मी का जवान बताने वाला आरोपी रविवार को पीड़िता से मिलने उसके घर के नजदीक पहुंच गया। यहां हिंदूवादियों को जानकारी लगी। आहत खान जिस बुलेट से आया था उस पर नंबर भी नहीं था। जब उससे बुलेट का नंबर और युवक का नाम पूछा गया तब उसने अपना असली नाम आहत खान बताया। हिंदूवादी उसे पकड़कर थाने ले गए। यहां पुलिस ने नाबालिग की शिकायत पर आहत के खिलाफ पॉक्सो एक्ट सहित अन्य धाराओं में केस दर्ज कर लिया है।
पुलिस ने आहत को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है। पुलिस उससे खुद को आर्मी जवान बताने के मामले में भी पूछताछ कर रही है। पीड़िता ने बताया कि सोशल मीडिया पर दोस्ती होने के बाद आहत खान ने उसे टीआई मॉल में मिलने बुलाया। यहाँ नाबालिग को विजय नाम बताकर ही घुमाता रहा। नाबालिग ने बताया कि जब हम मिलने लगे तो वह मुझे एक बार अपनी चाची के घर ले गया। आहत खान ने अपनी चाची का नाम सिमी बताया। आहत ने युवती से शादी करने की इच्छा भी जताई और बाद में वह शादी के लिए दबाव बनाने लगा। यहाँ पीड़िता को उसके मुस्लिम होने की शंका हुई तो वह घर लौट आई। बहुत बहुत धन्यवाद।
Sponsored by super 35 coaching संस्थान, नर्सिंग में फर्स्ट रैंक देने वाला रीवा का एकमात्र संस्थान। पता सिरमौर चौराहा, Rama Govind palace, third floor, Rewa.